नमस्कार साथियों, मैं अरुण सक्सेना एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आर डब्ल्यू ए के इस डिफेंस प्लेटफॉर्म पर आप सभी प्यारे बच्चों का, प्यारे साथियों का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत। सोनू पंडित जी, रंगीता यादव जी, शिवम सिंह जी, मनीष वर्मा जी तथा शेष सभी बच्चे जो इस समय लाइव हो चुके हैं, सबका हृदय से धन्यवाद समय पे लाइव होने के लिए। और जो लाइव नहीं हुए हैं फटाफट से लाइव हो जाइए, आपकी पसंदीदा क्लास प्रारंभ हो चुकी है। BSF RO/RM परीक्षा के लिए जीएस विषय का सातवां प्रैक्टिस सेट आज की इस क्लास में लेकर आपके सामने मैं उपस्थित हो गया हूं। और इस सातवें प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, वो आपके सामने आ रहा है। पहला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने आ चुका है बेटा। पूछा गया है, हाल ही में कहां आसियान शिखर सम्मेलन शुरू हुआ है? जापान में, मलेशिया में, इंडोनेशिया में, लाओस में। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। पहला प्रश्न करंट अफेयर से संबंधित रहता है और करंट अफेयर से संबंधित पहला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने है। दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन, Association of South East Asian Nations, इसकी फुल फॉर्म है। और मेरे प्यारे बच्चों 1967 में ये एस्टेब्लिश किया गया था। और इसका जो हाल ही में कौन सा शिखर सम्मेलन, कौन सा शिखर सम्मेलन मेरे प्यारे बच्चों? बयालीसवां शिखर सम्मेलन, बयालीसवां शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है। और ये जो बयालीसवां शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है वो किस देश में आयोजित हुआ है बेटा? वो इंडोनेशिया में आयोजित हुआ है। किसमें? इंडोनेशिया में आयोजित हुआ है बच्चों। इंडोनेशिया क्या है? इंडोनेशिया मेरे प्यारे बच्चों सबसे बड़ा द्वीप समूह है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह, ठीक है जी। और इसके अलावा ये सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला राष्ट्र, सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला राष्ट्र है, ठीक है जी, मुस्लिम आबादी वाला राष्ट्र, ठीक है जी। अच्छा, इसकी नई राजधानी, पहले इसकी राजधानी हम पढ़ा करते थे कि जकार्ता इसकी राजधानी है, लेकिन इसकी एक और नई राजधानी प्रस्तावित है जिसका नाम है नुसंतारा।
क्या है नई राजधानी जो प्रस्तावित है वो क्या है? नुसंतारा बेटा। ठीक है जी, ये सारे की सारी चीजें जो है इंडोनेशिया से संबंधित है। बाद बाकी जापान एशिया महाद्वीप का एक प्रमुख देश है, होन्शू यहाँ का सबसे बड़ा द्वीप। मलेशिया भी एशिया महाद्वीप का एक प्रमुख देश है, ठीक है जी, और लाओस भी एशिया महाद्वीप का ही एक प्रमुख देश है। लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर केवल और केवल ऑप्शन नंबर सी इंडोनेशिया है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखेंगे। आज की क्लास का दूसरा प्रश्न भी मेरे प्यारे साथियों किससे संबंधित है? यह संबंधित है आपका आसियान से ही, Association of South East Asian Nations, ASEAN, ठीक है, Association of South East Asian Nations ASEAN 10 दक्षिण एशियाई राष्ट्रों का समूह है जो किस घोषणा पत्र के बाद अस्तित्व में आया था? यानी कि आसियान में 10 सदस्य देश हैं और मेरे प्यारे बच्चों 1967 में ये किसमें आया था? अस्तित्व में आया था। 10 सदस्य देश हैं और किस घोषणा पत्र के बाद ये अस्तित्व में आया ये आप बताइए। वियना घोषणा पत्र, क्योटो घोषणा पत्र, बैंकॉक घोषणा पत्र, सिंगापुर घोषणा पत्र। चार ऑप्शन है। स्टैटिक जीके का दमदार प्रश्न है भैया आपके सामने। किसका दमदार प्रश्न? स्टैटिक जीके का दमदार प्रश्न। दोनों प्रश्न स्टैटिक जीके के। पहला स्टैटिक जीके का प्रश्न करंट अफेयर से जोड़कर आपके सामने रखा गया था। इस प्रश्न का आपका आंसर मैंने देख लिया, लेकिन ज्यादातर बच्चे बता रहे हैं गलत जवाब और राइट आंसर है बैंकॉक घोषणा पत्र। 1967 में बैंकॉक घोषणा पत्र के बाद यह संगठन अस्तित्व में आया था। 10 देश हैं इसके, भारत भी इसका प्रमुख राष्ट्र है, प्रमुख सदस्य देश है। वियना बेटा ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया देश का राजधानी है। न्यूजीलैंड में, सॉरी यूरोप में ऑस्ट्रिया देश है। क्योटो प्रोटोकॉल आप जानते हैं ना, क्योटो प्रोटोकॉल ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी के लिए किया गया था। और क्योटो कहां का प्रमुख शहर है? जापान का बेटा, ठीक है जी। और सिंगापुर क्या है? एक देश है बेटा, एक देश है, ये एक शहर नहीं है, ये एक देश है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपकी प्रतीक्षा कर रहा है और आज की क्लास का जो नेक्स्ट प्रश्न है वो स्क्रीन पर आपके सामने आ चुका है। भारत रत्न जीतने वाला पहला एशियाई पहला खिलाड़ी कौन था? विश्वनाथन आनंद, सचिन तेंदुलकर, अभिनव बिंद्रा और ध्यानचंद। चार खिलाड़ियों के नाम यहां पर आपके सामने हैं, फटाफट से बताइए। भारत रत्न जो भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है, उसको जीतने वाला पहला खिलाड़ी कौन था? विश्वनाथन आनंद आप अच्छी तरीके से जानते हैं, शतरंज खेल से जुड़े हुए हैं। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट खेल से जुड़े हुए हैं, ठीक है जी। अभिनव बिंद्रा कौन है? निशानेबाज हैं बेटा, निशानेबाज हैं।
और ध्यानचंद हॉकी के जादूगर के तौर पर इनको जाना जाता है। और आपको इन चार खिलाड़ियों में से पता है कि 2014 में किसको भारत रत्न दिया गया था? सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न दिया गया था। हालांकि इनको राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान, पद्म विभूषण इत्यादि सम्मान भी दिए जा चुके हैं। और इस प्रश्न का exact answer option number B ही है। इनको क्रिकेट का भगवान भी कहा जाता है। दस हजार रन वनडे क्रिकेट में लगाने वाले, दस हजार से ज्यादा रन बनाने वाले वनडे क्रिकेट में बल्लेबाज हैं बेटा ये। ठीक है जी, चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने। अरे यादव डांगोली जी, नाइट थोड़ी नहीं हो रही है, ये तो अभी दिन है बेटा, गुड नाइट नहीं गुड मॉर्निंग ही कहेंगे, गुड आफ्टरनून भी कह सकते हो। चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने है। बिरजा मंदिर, राजरानी मंदिर, समलेश्वरी मंदिर सभी किस राज्य में स्थित है? राज्य का नाम बताना है जहां तीनों के तीनों मंदिर स्थित हैं। असम में, तमिलनाडु में, केरल में, ओडिशा में। चार ऑप्शन है, बताओ फटाफट से। स्टैटिक जीके का एक और धांसू प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने है। बिरजा मंदिर जाजपुर में स्थित है, राजरानी मंदिर भुवनेश्वर में स्थित है, समलेश्वरी मंदिर संबलपुर में स्थित है। और ये तीनों मंदिर जिस राज्य में स्थित हैं वो राज्य है Odisha. Option number D is the right answer of this question. प्रश्न number D, sorry option number D इस प्रश्न का एग्जैक्ट जवाब है। असम में क्या है बेटा? माजुली नदी द्वीप है और ये संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। असम में स्थित एक जिले का रूप इसको प्राप्त है असम में। तमिल केरल में क्या है भाई? वेम्बानद झील स्थित है। वेम्बानद झील जो भारत की सबसे लंबी झील है, the longest lake of India. क्या कौन सी झील है? वेम्बानद झील। कहां पर स्थित है? केरल में। और आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बॉर्डर पर पुलिकट झील स्थित है, जो देश की सब दूसरी सबसे बड़ी लेगून है। सबसे बड़ी लेगून कौन सी है? सबसे बड़ी लेगून है बेटा चिल्का। और दूसरी सबसे बड़ी लेगून कौन सी है? पुलिकट, जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों की बाउंड्री पर स्थित है बेटा। ठीक है जी, चलिए इस प्रश्न का जवाब आप लोगों को प्राप्त हो चुका। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में पल्स पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे। चार ऑप्शन हैं। पल्स पोलियो अभियान का नाम आपने सुन रखा होगा। पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों को, पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों को, पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों को क्या किया जाता है? दो बूंद जिंदगी की। आपने ये लाइन सुनी होगी, दो बूंद जिंदगी की, जिंदगी की, दो बूंद जिंदगी की, यानी प्रतिवर्ष ओरल पोलियो टीके की दो बूंद पिलाई जाती है, जिससे कि देश पोलियो मुक्त हो सके, बच्चा अपने जीवन काल में पोलियो के प्रभाव से बच सके। और मेरे प्यारे बच्चों, ये जो कॉन्सेप्ट है पल्स पोलियो अभियान का, पल्स पोलियो प्रतिरक्षण का, ये उन्नीस सौ पचानवे से देश में लागू है। 1995 ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है, न उन्नीस सौ इक्यानवे, न उन्नीस सौ तिरानवे, न उन्नीस सौ सत्तानवे में। ठीक है जी, चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखेंगे। और नेक्स्ट प्रश्न है, ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा संबंधित है। ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा किससे संबंधित है बताइए? भारत की पहली क्लोन बेबी से, भारत के प्रथम परमाणु परीक्षण से, भारत की पहली जीएम फसल से, भारत का पहला एच आई वी बीज से, एच why we बीज से। बताओ, चार ऑप्शंस आपके सामने रख दिए मैंने। क्या इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर आप लोगों को लग रहा है? मेरे प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, इस प्रश्न का जो एग्जैक्ट आंसर आपके द्वारा बताया जा रहा है वो ऑप्शन नंबर बी है, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। 18 मई 1974 को, 18 मई 1974 को पोखरण राजस्थान में, पोखरण राजस्थान में भूमिगत, भारत का पहला भूमिगत परमाणु परीक्षण किया गया था। और इस भूमिगत परमाणु परीक्षण को विश्व शांति की दिशा में कदम बताते हुए इसका नाम स्माइलिंग बुद्धा रखा गया था। क्या? स्माइलिंग बुद्धा रखा गया। हाँ, ये बात सत्य है, ताकत से ही शांति लाई जा सकती है, ये बात बिल्कुल सत्य है। और इसको जो प्रदर्शित किया गया स्माइलिंग बुद्धा के माध्यम से, ये सही किया गया। अगर भारत शक्तिशाली न होता तो चीन और पाकिस्तान लगभग लगभग हर साल अटैक करते रहते और जो शांति की अवधारणा है वो कोसों दूर चली जाती है ना। ये कॉन्सेप्ट अच्छा कॉन्सेप्ट था, लेकिन भारत की पहली क्लोन बेबी से, भारत की जीएम फसल से, पहले एच वाई वी बीज से ये संबंधित नहीं था। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने, शेर की पूंछ जैसे मैकॉक को भी कहा जाता है, किस नाम से भी जाना जाता है बताना है आपको। सिल्वर लंगूर के नाम से, बियर्ड लंगूर के नाम से, ब्लैक लंगूर के नाम से, होलेर लंगूर के नाम से। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, करेक्ट आंसर चयनित करके बताना है।
शेर की पूंछ जैसा बंदर, शेर की पूंछ जैसा बंदर, उसको हम क्या कहते हैं? उसको मकाक कहते हैं। ये कहां पाया जाता है? तमिलनाडु में, कर्नाटक में, केरल में, इन तीन राज्यों में पाया जाता है। इसको अत्यधिक संकटग्रस्त, अत्यधिक संकटग्रस्त प्रजाति के अंतर्गत के अंतर्गत रखा गया है। और मेरे प्यारे बच्चों, ये जो मकाक बंदर है इसको बियर्ड लंगूर के नाम से भी हम लोग जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? बियर्ड लंगूर के नाम से भी हम लोग जानते हैं। सिल्वर लंगूर, ब्लैक लंगूर, हाउलेर लंगूर, वो इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर नहीं है, सही जवाब नहीं है, करेक्ट आंसर नहीं है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखेंगे। आठवां प्रश्न आज की क्लास का आपके सामने है। क्या पूछा गया है? किसको भारत के स्कॉटलैंड के रूप में भी जाना जाता है? भारत के स्कॉटलैंड के रूप में किसे जाना जाता है? गंगटोक को, कुर्ग को, दार्जिलिंग को, शिमला को। चार ऑप्शंस हैं आपके सामने। फटाफट से सही सही जवाब मुझे बता दीजिए कि इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर यह है। भारत का स्कॉटलैंड बादलों से घिरी हुई पहाड़ियों के कारण, ऊंची ऊंची पहाड़ियों के कारण, जो कुर्ग है, कर्नाटक में स्थित कुर्ग जो है, उसको बेटा भारत का स्कॉटलैंड कहा जाता है। किसको कहा जाता है? भारत का स्कॉटलैंड कुर्ग को कहा जाता है। क्यों? बादलों से घिरी हुई पहाड़ियों के कारण, है ना। गंगटोक किसकी राजधानी है? सिक्किम की राजधानी है, ठीक है जी। दार्जिलिंग कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है। शिमला कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है। और इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर क्या है? इस प्रश्न का exact answer option number B Coorg है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखें। आज की क्लास का जो नेक्स्ट प्रश्न है, विक्रमशिला गंगात्मक डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ है? बहुत से अभ्यारण्य, बहुत से नेशनल पार्क्स आपसे पूछे जा सकते हैं, आपके पेपर में आ सकते हैं, ज्योग्राफी आपके सिलेबस का हिस्सा है। मुझे फटाफट से बताइए, विशाखापट्टनम ऑप्शन नंबर ए है, भागलपुर ऑप्शन नंबर बी है, इलाहाबाद ऑप्शन नंबर सी है, हरिद्वार ऑप्शन नंबर डी है। आप अच्छी तरीके से जानते हैं गंगेटिक डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव का भी, राष्ट्रीय जलीय जीव का भी दर्जा दिया गया है। किसका दर्जा दिया गया है? राष्ट्रीय जलीय जीव का दर्जा दिया गया है। गंगेटिक डॉल्फिन को दिया गया है। विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश का प्रमुख शहर है। भागलपुर बिहार का प्रमुख शहर है। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश का प्रमुख शहर है और हरिद्वार उत्तराखंड का प्रमुख शहर है। अब आप बताओ, इन चार शहरों में से जो राष्ट्रीय जलीय जीव है गंगेटिक डॉल्फिन, जो गंगा नदी में पाई जाती हैं, उनके संरक्षण के लिए जो एक अभ्यारण्य खोला गया वो कहां है? वो बेटा बिहार में है, भागलपुर में है। ठीक है जी। और मेरे प्यारे बच्चों, ये जो विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य है वो काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि राष्ट्रीय जलीय जीव का संरक्षण बहुत जरूरी है। डॉल्फिन क्या है? मानव के साथ जल्दी घुल मिल जाने वाली मछली को डॉल्फिन कहा जाता है। आपने बचपन में एक अमिताभ बच्चन की मूवी देख रखी होगी, बाजीगर करके मूवी थी, उसमें अमिताभ बच्चन कहता था मां, और वो निकल आती, डॉल्फिन निकल के आ जाती, जल्दी घुल मिल जाती है। ठीक है जी। चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने। नेक्स्ट क्या पूछा गया है आज की क्लास का जो नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल नहीं है? रक्षा, शिक्षा, वन, व्यापार। चार ऑप्शंस हैं, बताओ बेटा फटाफट से। चार में से तीन विषय समवर्ती सूची में है और एक नहीं है, बताओ फटाफट से। देखो हमारे यहां शक्तियों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। समवर्ती सूची, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची पर नियम केंद्र सरकार बनाती है, राज्य सूची पर नियम राज्य की सरकार बनाती है और समवर्ती सूची पर नियम केंद्र व राज्य सरकारें दोनों बनाती है। ठीक है जी। इनमें से व्यापार समवर्ती सूची में है, वन समवर्ती सूची में है, शिक्षा समवर्ती सूची में है। इन तीनों मुद्दों पर केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं।
संसद और राज्य विधानमंडल दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं, लेकिन जिस पर कानून नहीं बना सकते दोनों, वो रक्षा सूची है, रक्षा का क्षेत्र है और वो संघ सूची में शामिल है। किसमें शामिल है? संघ सूची में शामिल है। और संघ सूची पर नियम कौन बनाती है? केंद्र सरकार बनाती है। और वर्तमान समय में रक्षा मंत्री कौन है बेटा? तो राजनाथ सिंह है। कौन है? राजनाथ सिंह वर्तमान समय में देश के रक्षा मंत्री। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने, और नेक्स्ट ग्यारहवां प्रश्न आज की क्लास का आपके सामने है। पूछा गया, बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला निम्न में से पहला हाल ही में राज्य कौन सा बना है? हिमाचल प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। मेरे प्यारे बच्चों, स्कूलों में जाकर बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण करके एक पायलट प्रोजेक्ट के तहत उनका स्वास्थ्य कार्ड बनवाया गया। केवल स्वास्थ्य कार्ड ही नहीं, डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड ही नहीं, पच्चीस हजार रुपए का स्वास्थ्य बीमा भी उनको प्रदान कर दिया गया। और यह काम किसी और प्रदेश में नहीं बेटा, यह काम उत्तर प्रदेश में हुआ है। योगी बाबा का प्रदेश है, यूपी में काबा, यूपी में बाबा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला। तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद। और महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश, जिसकी राजधानी क्या है? लखनऊ है। ठीक है जी। अगला प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा गया है, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया था? संविधान सभा के द्वारा the national anthem was adopted by the constituent assembly, constituent assembly. बताओ भाई राइट आंसर इस प्रश्न का क्या है? ठीक है भैया, फौजी प्रवीण जी, बुलेट पे चल रहे हो, तुम्हारे लिए साइड तो हम देंगे। खैर जब बुलेट चले दुनिया रास्ता दे, तुम्हें रास्ता देंगे। 24 मई उन्नीस सौ उनचास, 24 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 24 जनवरी 1950 और 24 जून 1950। क्या राइट आंसर है? पहली बात, राष्ट्रगान किसे कहते हैं? जन गण मन को कहते हैं। इसकी रचना किसने की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी।
इसको गाने में कितना समय निर्धारित किया गया है? इसको, इसके गायन के लिए बावन सेकंड का समय निर्धारित किया गया है। और इसे कब अपनाया गया? 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है बेटा। देखिए 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया क्या? राष्ट्रगान। 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया क्या? राष्ट्रध्वज, राष्ट्रध्वज। और 26 जनवरी 1950 को क्या अपनाया गया? 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया मेरे प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, क्या अपनाया गया 26 जनवरी 1950 को? राष्ट्र, राष्ट्रीय चिन्ह अपनाया गया, राष्ट्रीय चिन्ह अपनाया गया। बोलो, एक प्रश्न में कितनी सारी जानकारियां मिल गई आपको, हैं? स्ट्रांग हो गई जी के। चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने। नेक्स्ट, द्विसदनीय विधायिका का अर्थ क्या होता है? प्राथमिक और द्वितीय कानून, निचला और ऊपरी सदन, लोक अदालत और कोर्ट, निर्वाचित और मनोनीत यानी कि चयनित सदस्य। बताओ राइट आंसर इस प्रश्न का क्या है मेरे प्यारे बच्चों? बाई कैमरल लेजिस्लेचर मींस, फटाफट से बताओ, हमारे देश में कैसी विधायिका है? द्विसदनीय विधायिका है। देश की बात कर रहे हैं, भारत की बात कर रहे हैं, यहां पर क्या है? यहां पर द्विसदनीय विधायिका है, द्विसदनीय विधायिका। और मेरे प्यारे बच्चों, जो द्विसदनीय विधायिका है बेटा, उसमें क्या क्या शामिल है? राज्यसभा भी शामिल है, उसमें लोकसभा भी शामिल है। राज्यसभा को क्या कहते हैं? उच्च सदन कहते हैं। लोकसभा को क्या कहते हैं? निम्न सदन कहते हैं। और इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चों निचली और ऊपरी सदन है। पॉपुलर चैम्बर, लोकप्रिय सदन किसे कहते हैं? लोकसभा को कहते हैं। द्विसदनीय विधायिका का मतलब दो सदन वाला विधानमंडल, विधानमंडल का मतलब संसद, ऐसा सदन, ऐसा विधानमंडल जिसके दो सदन हो। हमारे यहां दो सदन है, लोकसभा और राज्यसभा। प्राथमिक और द्वितीय कानून गलत है। लोक अदालत और कोर्ट, ये तो कोर्ट से संबंधित है बेटा, है ना, ये विधायिका से संबंधित नहीं है। और निर्वाचित और चयनित सदस्य, निर्वाचित और मनोनीत सदस्य, तो होते निर्वाचित और चयनित सदस्य भी इस प्रश्न का राइट आंसर नहीं है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने।
छत पर वर्षा जल संचयन शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बन गया है? तमिलनाडु, राजस्थान, असम, केरल। भाई वर्षा के जल का संरक्षण बहुत जरूरी है। शहरीकरण के कारण ज्यादातर क्षेत्र पक्के हो गए हैं और पक्के होने के कारण वर्षा का जो पानी है वो जमीन में नहीं पहुंच पाता भूमिगत जल के रूप में, और भूमिगत जल का जो लेवल है वो लगातार नीचे होता जा रहा है। ऐसी स्थिति में एक राज्य हमारे देश का ऐसा बना जिसने अपने यहां प्रत्येक मकान में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम को अनिवार्य कर दिया, और वो राज्य कौन सा है? वो राज्य तमिलनाडु बना है बेटा। यहां पर क्या है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम जो है इसको क्या कर दिया गया? अनिवार्य कर दिया गया, बहुत जरूरी इसको बना दिया गया। बाद बाकी इस प्रश्न का राइट आंसर राज, राजस्थान, असम या केरल नहीं है बच्चा। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से नंबर एक पर आता है भारत में, ये ध्यान रखना। असम में आज की क्लास में मैंने बताया माजुली नदी द्वीप है जो संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ठीक है जी। और केरल में भी आज की क्लास में भी मैंने बताया वेम्बानाद झील है जो भारत की सबसे लंबी झील है, एक लेगून भी है, ठीक है जी। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखेंगे और आज की क्लास का जो नेक्स्ट प्रश्न है वो आपसे पूछा गया भूगोल से, निम्नलिखित में से किस नदी में भारत की प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली में सबसे बड़ा जल संभर है? Which of the following river has the largest watershed in the peninsular river system of India? Mahanadi, Kaveri, Krishna, Godavari. चार ऑप्शंस हैं। सबसे पहले तो समझने का प्रयत्न करिए जल संभर आखिरकार किसको कहते हैं, जल संभर होता क्या है, वाटरशेड, जल संभर किसे कहते हैं? जल संभर का मतलब है वो सीमा जो एक नदी बेसिन को दूसरे नदी बेसिन से अलग करती है। क्या करती है? एक नदी बेसिन को दूसरे नदी बेसिन से अलग करती है, वो सीमा मेरे प्यारे बच्चों जल संभर कहलाती है, जल संभर कहलाती है। ये भी जल संभर है, वाटरशेड है, ठीक है जी। और इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर क्या है? इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर मेरे प्यारे बच्चों गोदावरी है, जो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, जिसे दक्षिण गंगा कहते हैं, वृहद गंगा कहते हैं, बूढ़ी गंगा कहते हैं, वो इस प्रश्न का राइट आंसर है। महानदी ओडिशा का शोक है, उड़ीसा का शोक। कावेरी प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदी है जो तीन नदी द्वीपों का निर्माण करती है।
तीन धाराओं में बंटती है ये, तीन बार दो धाराओं में बंटती है और फिर मिल जाती है, फिर बटेगी फिर मिलेगी, फिर बटेगी फिर मिलेगी। शिव समुद्रम, श्रीरंगम, श्रीरंगपट्टनम, ये द्वीप बनते हैं तीन बार दो धाराओं में बंटने के कारण। और कृष्णा प्रायद्वीप भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। ठीक है, और इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है आपको पता चल गया। और मेरे प्यारे बच्चों, ये प्रश्नों का लेवल आपने देख रखा होगा, आपको अच्छा भी लग रहा होगा। मेहनत करने वाले व्यक्ति कभी भी, मैंने पिछली क्लास में बताया था, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सक्सेस की, सफलता की एक खास बात होती है, सफलता की एक खास बात होती है कि ये मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। सफलता केवल मेहनत करने से मिलती है और मेहनत न करने वालों को सिर्फ उतना मिलता है जो मेहनत करने वाले छोड़ देते हैं। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर, तू जरा कोशिश तो कर। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगला प्रश्न, नेक्स्ट, इनमें से किस देश को छोड़कर बाकी सभी देश के लोगों को वर्ष 1986 के चेरनोबिल न्यूक्लियर आपदा के पश्चात पुनर्वास करना पड़ा? चेरनोबिल आपदा, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र था बेटा, और इस परमाणु संयंत्र में 1986 में विस्फोट हो गया था। यह कहां पर था? सोवियत संघ के यूक्रेन गणराज्य में यह स्थित था बेटा। आज यूक्रेन देश भयंकर युद्ध से गुजर रहा है रूस के साथ। ये दोनों भाई भाई, बाप बेटे समझ लो, सोवियत संघ का ही हिस्सा था, और आज किस प्रकार से युद्धरत एक दूसरे के विनाश पर तुले हुए हैं। आप पूरी दुनिया इस चीज को देख रही है। कलयुग चल रहा है। पहले भाई भाई साथ देते थे, आज भाई भाई एक दूसरे की जान लेने पे उतरे हुए हैं। और इस विस्फोट के कारण जो सबसे ज्यादा प्रभावित देश थे वो उनमें यूक्रेन, रूस और बेलारूस थे। कजाकिस्तान पर इस पर कजाकिस्तान पर इस विस्फोट का न्यूनतम प्रभाव पड़ा था, बहुत कम प्रभाव पड़ा था। Right answer option number A ही है। ठीक है जी, जो प्रभावित नहीं था वो कजाकिस्तान था, और जो प्रभावित थे उसमें यूक्रेन, रूस और बेलारूस थे बेटा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके साथ, आज की क्लास का सत्रहवां प्रश्न।
National rifle association of India की स्थापना किस सन में हुई थी? 1948, 1964, 1956, 1951। नेशनल राइफल एसोसिएशन किसके लिए बनाया गया? निशानेबाजी, निशानेबाजी खेल में देश को आगे ले जाने के लिए। इसके पहले अध्यक्ष और संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक वो पहले अध्यक्ष अध्यक्ष बेटा थे जीवी मावलंकर, जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर, जो पहले लोकसभा अध्यक्ष भी थे, पहले लोकसभा अध्यक्ष भी थे। ठीक है बेटा, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष भी थे ये। इन्होंने इसकी स्थापना की थी और कब की थी? उन्नीस सौ इक्यावन में की थी बेटा। आपको जानकारी मिली? हाँ जी बिल्कुल, ए के फोर्टी सेवन लवर जी क्लास लीजिए, आनंद आएगा। आपको जानकारी मिली ये किससे संबंधित है? निशानेबाजी से। कौन संस्थापक और पहले अध्यक्ष थे? जीवी मावलंकर। और देश के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? वो भी जीवी मावलंकर। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने। नेक्स्ट, भारत में बैंकिंग क्षेत्र के संबंध में आरटीजीएस में जी शब्द किस चीज का द्योतक है? ग्रॉस, गेन, ग्रेजुअल, ग्रैंड। चार ऑप्शंस हैं। Real time gross settlement, real time gross settlement RTGS इसकी फुल फॉर्म है। और ये जो क्या है फुल फॉर्म जो है उसमें आप देख रहे हैं जी का फुल फॉर्म क्या है? ग्रॉस है। ये आरटीजीएस में क्या होता है? बैंकिंग लेन देन होता है। बैंकिंग कह सकते हैं यानी धन का लेन देन कह सकते हैं, धन के लेन देन से संबंधित है। एक बैंक अकाउंट से एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में तुरंत दो लाख या उससे अधिक की राशि अगर आपको ट्रांसफर करनी है तो उसके लिए जो सिस्टम आपके लिए उपलब्ध है वो आरटीजीएस का है, जिसकी full form real time gross settlement है। लेकिन न्यूनतम राशि कितनी भेज सकते हैं? दो लाख रुपए। कितना समय लगता है? तुरंत एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पहुंच जाता है पैसा बेटा। एनईएफटी और आरटीजीएस बहुत प्रचलित प्लेटफॉर्म है। अगला प्रश्न, गेन, ग्रेजुअल, ग्रैंड गलत जवाब है।
प्रश्न है, हाल ही में चलने का अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, त्रिपुरा। चार ऑप्शन है। चलने का अधिकार, भाई वाह, बहुत सारे अधिकार मिले हैं तुम, आप अच्छी तरीके से जानते भी हो। एक अधिकार मिल गया चलने का अधिकार। चलने का अधिकार से आप सोच रहे होंगे कि गुरुजी सबको चलने का अधिकार दे दिया गया। चलने के अधिकार के अंतर्गत क्या किया गया कि जो नई सड़क वगैरह बनेंगी ना, उनमें साइकिल ट्रैक और फुटपाथ बनाना अनिवार्य कर दिया गया, जिससे पैदल चलना चाहें तो पैदल चल सकते हैं, साइकिल चलाना चाहें तो साइकिल ट्रैक भी बनेगा। हाँ जी बिल्कुल बेटा, प्रयास तो यही है कि क्वेश्चन एक नहीं ज्यादा से ज्यादा फंस जाए, बाद बाकी ईश्वर की कृपा है, है ना। जय सिंह जी कितने क्वेश्चन फंस सकते हैं बेटा? अब मैं देखो कोई ज्योतिषी नहीं हूं और <laughs> मैं कोई भगवान नहीं हूं, लेकिन प्रयास तो यह है कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपको मिल जाए, हैं। अब फंसने वसने की तो छोड़ो तुम यार, फंसाने के लिए तो ही ना मैं क्लास ले रहा हूं, मैं तो केवल और केवल तुम्हारे सिलेक्शन के लिए क्लास ले रहा हूं, ज्यादा से ज्यादा तुम्हें फायदा मिल जाए, हैं। मिशन एसएससी ऑफिसर जी बहुत खुश हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, सड़कों के साथ साइकिल ट्रैक, फुटपाथ, ये सब कहां पर अनिवार्य कर दिया गया? पंजाब में अनिवार्य कर दिया गया। और इस प्रकार जो <laughs> चलने का अधिकार लागू करने वाला जो पहला राज्य बन गया वो पंजाब बन गया। उत्तर प्रदेश बच्चों का, बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड, डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड को लागू करने वाला पहला राज्य बन गया। बिहार में आज की क्लास में पढ़ा आपने कि विक्रमशिला, विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन, गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य स्थित है, ये आज की क्लास में ही पढ़ा आपने। और त्रिपुरा पूर्वोत्तर का एक राज्य है जहां पर, जिसकी राजधानी क्या है? अगरतला। और जो तीन ओर से, तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य है, बांग्लादेश से घिरा है। ये प्रश्न अभी अभी आर्मी जीडी, आर्मी जीडी का जो एग्जाम हुआ 2023 में, उसमें आया हुआ है कि तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ जो राज्य है वो कौन सा है। बेटा जल्द से जल्द जय सिंह जी एग्जाम हो सकता है, हैं? तुम्हारा मन बहुत चंचल है बेटा, हैं, भटक रहे हो तुम।
बिल्कुल बेटा बहुत अच्छा स्कोर है, ए के फोर्टी सेवन लवर जी, बहुत अच्छा स्कोर है। अगला प्रश्न, बीसवां प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने, निम्न में से कौन सा कर्नाटक में नहीं है? पिछले प्रश्न का आंसर मिल गया ना आपको, चलिए बहुत अच्छा। कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है ये मुझे बता दो बस। और मेरे प्यारे बच्चों, हम्पी दे रखा है ऑप्शन ए में, दुदुमा झरना दे रखा है ऑप्शन नंबर बी में, मैसूर महल दे रखा है ऑप्शन नंबर सी में, बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान दे रखा है ऑप्शन नंबर डी में। अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो बेटा हम्पी जो क्षेत्र है, ऐतिहासिक क्षेत्र है हम्पी, वो कर्नाटक में ही स्थित है। मैसूर महल ये भी आपका कर्नाटक में ही स्थित है, ऐतिहासिक चीज है। बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान जैव विविधता संरक्षण से संबंधित है और कर्नाटक में स्थित है। लेकिन दुदुमा झरना ये ओडिशा में स्थित है। कहां स्थित है? ओडिशा में स्थित है। झरना को जलप्रपात भी कहा जाता है। और झरना होता क्या है? जब प्रवाहित जल किसी उच्च भूमि से नीचे गिरता है तो उसी को हम झरना कहते हैं, उसी को हम जलप्रपात कहते हैं। ठीक है जी। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? कुंचिकल जलप्रपात। Practice practice and practice Jai Singh ji, केवल प्रैक्टिस करिए बस, और कुछ नहीं। यही चीज आपको काम आएगी। और टाइमर सेट करके प्रैक्टिस करिए, आपका स्कोर जो है बढ़ जाएगा। ठीक है जी। अगर आपने तैयारी पूरी नहीं की है तो फिर स्कोर बढ़ ही नहीं सकता। एक बार पहले रिवीजन करो, फिर प्रैक्टिस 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 करो। बहुत बढ़िया माफिया गेमिंग जी, बहुत बढ़िया, अच्छा है। बस प्रैक्टिस को बढ़ाए जाओ, आगे बढ़ते चले जाओगे। ठीक है जी। रामसर सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? आर्द्रभूमि संरक्षण, जैव विविधता का संरक्षण, ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन। बताओ भाई फटाफट से राइट आंसर क्या है। रामसर सम्मेलन के बारे में जानते हैं। दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को ईरान के रामसर शहर में हुआ था। ठीक है जी। और ये आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है। आर्द्र भूमियों में बहुत सारी जैव विविधता पाई जाती है। आर्द्र भूमियों के अंतर्गत कौन कौन सी चीजें आती हैं? झील, दलदल, तालाब, ये सारी चीजें आर्द्र भूमियों में आती हैं। और भारत जो है इस कन्वेंशन का सदस्य बना था उन्नीस सौ बयासी में। कब बना था? उन्नीस सौ बयासी में बना था। और ये किससे संबंधित है? आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है। जैव विविधता के संरक्षण के लिए national park, wild life sanctuaries ये खोले जाते हैं।
ग्लोबल वार्मिंग, बोलो ग्लोबल वार्मिंग जो है वो किसके कारण होता है? CO2 और CH4 आदि गैसों के द्वारा होता है। और जलवायु परिवर्तन पर रिपोर्ट देने के लिए कौन सी संस्था है भैया? आईपीसीसी, बोलो intergovernmental panel on climatic change बेटा। चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखता हूं आपके सामने। और आज की क्लास का नेक्स्ट प्रश्न 22वां प्रश्न है। क्या बोल रहा है? मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी, लाल बहादुर शास्त्री, सी के नायडू और मेहर सेन। चार ऑप्शंस हैं आपके सामने, बताओ भाई फटाफट से क्या सही जवाब है। मेरे प्यारे बच्चों, इसमें से जो मरणोपरांत भारत रत्न जिसने प्राप्त किया वो लाल बहादुर शास्त्री हैं। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में मरणोपरांत इनको भारत रत्न प्रदान किया गया था। इन्हीं के समय में उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध हुआ था। अटल बिहारी वाजपेयी बीजेपी पार्टी से संबंधित हैं और पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री बीजेपी पार्टी से संबंधित कार्यकाल लगभग पूर्ण करने वाले प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी। मेहर सेन एक तैराक थे, ठीक है, लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर केवल और केवल पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री हैं। ये भी कौन थे? पूर्व प्रधानमंत्री थे। ठीक है जी, अगला प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश में हाल ही में एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप आयोजित की जाएगी? कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, फ्रांस में, दक्षिण कोरिया में। चार ऑप्शंस हैं आपके सामने। एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 आयोजित की जाएगी, कहां की जाएगी बेटा? पहली बात तो कब की जाएगी? जून 2023 में। कहां की जाएगी? बुसान शहर में की जाएगी। और बुसान शहर कहां का है? दक्षिण कोरिया का है। किसका है? दक्षिण कोरिया का। राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी है बेटा। कनाडा इस प्रश्न का राइट आंसर है नहीं है। अवशिष्ट शक्तियों का सिद्धांत, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र के पास होना, यह हमने कहां से लिया? कनाडा से लिया। गणतंत्र की जो अवधारणा है वो हमने कहां से ली? फ्रांस से ली है। और समवर्ती सूची की जो अवधारणा है, सूचियों में तीन सूचियों की चर्चा की है। समवर्ती सूची एक ऐसी सूची है जिस पर केंद्र राज्य दोनों कानून बना सकते हैं। उस सूची से संबंधित अवधारणा ऑस्ट्रेलिया से हमने ली है। इस प्रश्न का राइट आंसर दक्षिण कोरिया है।
ये वाला प्रश्न मैं करा चुका हूं आपको, गलती से द्वारा से हो गया है। और अब एक अगला प्रश्न, लास्ट प्रश्न है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप शामिल हैं? छह सौ बहत्तर, तीन सौ बहत्तर, चार सौ बहत्तर, पांच सौ बहत्तर। आप जानते हैं भारत के दक्षिण पूर्व में अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह स्थित है। दो अलग अलग द्वीप समूह, अंडमान द्वीप समूह अलग, निकोबार द्वीप समूह अलग। इनको टेन डिग्री चैनल अलग करता है। कौन अलग करता है? टेन डिग्री चैनल अलग करता है। ये अंडमान द्वीप समूह है और ये निकोबार द्वीप समूह है, निकोबार द्वीप समूह है। ये अंडमान द्वीप समूह, ये निकोबार द्वीप समूह टेन डिग्री चैनल इनको अलग करता है। और मेरे प्यारे बच्चों पांच सौ बहत्तर द्वीप हैं। अंडमान द्वीप समूह के अंतर्गत 550 द्वीप और निकोबार द्वीप समूह के अंतर्गत 22 द्वीप, और 550 प्लस 22 मिलाकर हो गया कितना? पांच सौ बहत्तर, जो इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। न ऑप्शन नंबर ए, न बी, न सी, इस प्रश्न का correct answer option number D है जी। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का भी सही सही जवाब आपने प्राप्त कर लिया। आज की इस क्लास में आखिरी प्रश्न आज का आपने सॉल्व कर लिया है। मेरे प्यारे बच्चों, इसी प्रकार से जिस प्रकार से आज की क्लास में आपने अपने जोश और जज्बे को बनाए रखा और बेहतर से बेहतर ढंग से प्रश्नों का जवाब दिया, इसी प्रकार कल की क्लास में, इसी प्रकार से कल की क्लास में भी आप प्रश्नों का जवाब देना। और मेरे बच्चों, मेरी कोशिशों का नतीजा एक दिन जरूर निकलेगा, इसी स्याह समुद्र से नूर निकलेगा, नूर निकलेगा, नूर निकलेगा। इन्हीं शब्दों के साथ इस क्लास का मैं समापन करता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।